बूल एंटर्टेंटमेंट के ड्रामे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें नेलब मेरी चान क्या हुए इस वक्त इसी रात को अकेले अबाद कहा है अबाद में आया साथ आप खुद आईए यह उन्होंने आप निकाला है मुझमा मुर्देमा आप खुद आप खुद आप खुद आप आप खुद आप खुद आप आप खुद आप अगर वो यहां से भागी या कहीं भी गाइब होई ना तो तेरी गर्दन तोड़ दूगी मैं बीबी साहब आप फिकर ही ना करें अच्छा मुरीद को बला के ला उसे कर गाड़ी त्यार करें आप कहीं जा रही हैं? आप खाने जा रही हैं बड़े साहब भी आपके साथ जा रहे हैं? नहीं वो नहीं जा रहे सिर्फ मैं और मुरीद तुम्हें क्या लगटा है? सौफी को कैद करके तुमने वक्त को कैद कर लिया है लोगों की किसमतों और फैसलों को कैद कर लिया तुमने अगर तुम यह सोच रही हो कि उसे बंद करके तुमने मुझे बंद कर लिया तो तुम गलत सोच रही हो बतूल बीबी क्योंकि एक पर फिर शुक्षिस्त तुम्हे ही होने वाली है क्योंकि तुम तुम मुझे बंद नहीं कर सकते मैं जा चुका हूँ और अब कभी वापस नहीं आऊ और तुम्हारे पास तुम्हारे पास तो कभी भी नहीं इसलिए उसे जाने दो मेरी सुफी को जाने दो तुम्हारी सुफी पास पास गया पास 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 सुलाब बीवी साइब वाले कुम्हार रदाशोर शराबा तो निक गाताई कि असने रात को नहीं बीबी साहिब बस एक मर्दवा का कि मुझे जाने दो बीबी साहिब से बात करने दो मैंने का नहीं धरवाजा सुबह एक खुलाएगा उच्छो पोकर शोदी बैठ के ही पानी भी नहीं मांगा जी बीबी साहिब पानी भी नहीं मांगा अच्छ थीक है तुझा जा के अराम कर ले जोग कम बीबी से आप है वा बुझता आजहीं धुआ उठता तो है गुटासा उठता तो है गुटासा आखों में जल रहा है हुटासा आखों में जल रहा है हुटासा आखों में जल रहा है हुटासा आखों में हुटासा आखों में जल रहा है हुटासा आखों में जल रहा है याद आगई तुम्हें हमारी कैसी अम्मी मैं तो आपको कॉल करना चाह रही थी लेकिन अबाद मना कर रहा है क्यों एबाद क्यों मना कर रहा है क्या वो भी हमसे दुश्मनी कर रहा है और यह उसका तरीका बातात है अमीड आप इतना खुस्सा क्यों कर रही है क्योंकि तुम वहां मुहबत की वादी में पींगे ले रही हो और यहां हम सब तुम्हारी वज़ा से मुसीबत में आ गए क्यों? क्या हुआ है? क्या नहीं हुआ तुम्हारे बाप को हार्ट अटैक हुआ है अबाद का बाप और उसकी चची यहां पुलीस लेकर आ गए तुम्हारे बाप को पुलीस ग्रिफसार करके ले गई कल रात से तुम्हारी पुपो गाएब है और उसके बाद से तुम्हारा भाई भी गाएब है अमीड बापा ठीक तो है ना और पुपो का है? और कासन? नेला मज़े जो कुछ पता था मैंने तुम्हे बता दिया है बहुत कुछ ना पूछो मचसे तो अच्छा है अच्छा में आप रोह तो मत प्लीज कहा हो तो? और इबाद कहा है? इबाद तो सोह है बहुत अच्छा जगा उसे और जगा साही भी हमारी हो रही है जगा है अच्कतosition और एकुम्हे बिल्कीस बिल्कीस जी जी बीबी साहिब इस औरत को ज़र चाय पिला दे जी अच्छा लेकर देखी अगर वो यहां से भागी या कहीं भी गाइब हुई ना तो तेरी गर्दन तोड़ दूगी मैं बीबी साहिब आप फिकर ही ना करें ची जा मुरीद को बुला के ला उसे कर गाड़ी त्यार करें आप कहीं जा रही है हाँ आने जा रही है बड़े साहब भी आपके साथ जा रहे है नहीं वो नहीं जा रहे सिर्फ मैं और मुरीद बीबी साहिब अगर साहिब जी पूछें कि कि आप कहां गई हैं तो उन्हें क्या बोलूं तो इतने सवाल क्यों कर रही है जा वो कर जो मैंने कहें जी अभी बुलाती हूं जा हिबाद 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 क्या हुआ मुझे अपने घर जाने कर क्यों मैंने तुम्हें मना किया थानम कि फॉन मत करना बात को मेरी वजह से मसीबत में अचे प्लीज वहां लेचले क्या होगा से मुझे नहीं बता मुझे जाना है बस इलम तुम जानती हो तुम्हें वहां से निकालते वक्त कितना बड़ा सींग्रेट हुआ था फिर वहां बापिस जाना जाती हूं हम अब भी बिलकुल अकेले हैं घर में बाबा पुली स्टेशन में और वो और कासिम पुली स्टेशन में पुली स्टेशन में बापिस नाने दिया तो इसा नहीं होगा अबाद और अगर होगा भी तुम्हें नहीं रुखोंगी वहां तुम सारी जिन्दगी उनके सामने उंची आवास में बॉल नहीं सकी तुम तो वह शादी भी करने चाहरी थी जो करवा रहे थी अबाद नहीं है घर पर सुख और हम भी बिलकुल अके लिए वहां प्ली के सामने के पास लिए चलें और पुपो का भी पता करें जब से वह आपके घर गए है तब से वह गायब है क्या पता वह आपके घर में है वहां क्यो होगी वो मुझे नहीं पता है वागा आप पिस मेरी मदद करें हमारी मुदत की सजा मेरे घर वालों को नहीं मिलनी चाहिए हुआ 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 है बतूल बीबी को बुलाना, मुझे उनसे बात करनी है साइब वो तो घर पे नहीं है घर पर नहीं? तो कहा गई? वो जिब मुरीद को लेकर थाने गई है अच्छा चीक है तुम जाओ तुम जी से अच्छा बिल्की बात सुनो ये इस आदमी को जानती हो? बड़े सेब कौन सादमी? इसी मुरीद को दो चार बार शाजी के दरगा पर नजर आया था अजीब साधूओं वाल था इसका शादी कहते थे इश का रोग लगा हुआ इसे लेकिन आप लगता है जैसे अपने सारे रोग भूल गया बड़े सेब मैं तो हमेशा बीबी साब के साथ ही रही हूँ लेकिन इतना जानती हूँ सेब के बीबी सेब के अबबाजी का खास मुरीद था और अब बीबी सेब आँख बन करके उस पर इतबार करने लगी है बड़े सेब वो तो वो मर्द है औरत नहीं वरना मेरी कब के छुटी करा देता है चीक है तुम जाओ और बिलकीस बतूल बीबी या मुरीद से कुछ कहने की ज़रूरत नही है ठीक है में साथ ये निकाह अबाद के दूस्त फैसल के घर हुआ थे तुम्हारी बेगम, बेहन और बेटा सुब उसमें शामिल थे और रासी आगों में जल रहा है आगों में जल रहा है अरे बीबी, आप मुझे फोन कर देती हैं, मैं खुदा हादिर हो जाता नहीं, मेरा काम था, तो मुझे ही आना था ना आप तरशीव टकें, रुकम करें मुझे उससे मिलवा दीजे इससे शादाव हैं बसे? जी और अगर मुलाखात काम्याब रही तो आप शादाव बेहमद को मेरी जमानत पर रहा कर दीजेगा क्या मतलब, आप अपने दुश्मन को यहां से निकलाना चाहती है? हाँ गुसाखी माफ लेकिन इसकी वज़ा क्या है? वो मैं आपको नहीं बता सकती और आप पूछियेगा भी मत बस मुलाखात का बंद बस कीजिए जैसा आपको कॉकम पुपो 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 ये लर्के, कौन है तू? और यहां क्यों गुसा है पुपो का मेरी तेरी पुपो? तेरी पुपो यहां क्या करेगी और क्यों ने तू? जा जहां से, मैं बुलाओ आद्मियों को मेरी बात सुन मैं उन्हें यहां से लिए बिना वापस नहीं जाओंगा बुलाओ उन्हे अरे जिसको बुलाओ सुने दू कासिम, मेरी तुमें मना किया था कहां तुले गए फिट्रोंग अल्ली, जानाएगा यह फाइदा हुगा कि मैं इन्हें वहां से ले आया हूँ आप इनसे मिलें की खैरित पुछें सुफिश, शुकर है कि तुम वापस आगए यह बजे तुम्हारी भी बहुत फिकर थी तुमने बुरा तो नहीं माना ना किस पात का बुरा भावी नहीं कि मैं पहले कासिम के गड़े लग गई माह हो ना दिल के हाथों मजबूर हो गई थी नहीं भावी, बुरा क्यों मनाऊंगी यसे भी वहाँ मैं खुद से ज़्यादा कासिम के लिए परिशान थी पुपव आप जो भी कहें लेकिन आप बहुत अलेर हैं अकेली वहाँ चली गई डैट को जलसे चुटवाने के लिए क्या करूं कासिम मजबूर हो जैसे भी है मेरे भाई हैं वो काश इस बात का इसास डैट को भी हो कि आप उनकी बहन है कासिम तुम बैठो नाश्ता करो तो सुप़ से कुछ खाया नहीं होगा न मेरी जहाँ नहीं अम्मी मैं पुलिशेशन जा रहा हूँ जा कर देखता हूँ किसी तरीके से दाट की जमाना तो सके कि लेकिन तुम ठीक हो रहा सौफी तुम ठीक हो रहा सौफी जी भाबे अस पानी भीयोंगी थोड़ा पुरी रात प्यने को पानी नहीं मेला कर देखता हूँ कर देखता हूँ मुझे इंसे अकेले में बात करने है वैसे अगर इन्होंने मेरी पेशकष ना मानी तो आपको इन्हें दुबारा जेल में डालना होगा तू कहां जा रहा है अपनी बीबी को उसके जानी दुश्मन के साथ अकेला चोड़के चला जाएगा अपनी पेशकष बताईए हवालात की रात भारी तो नहीं गुजरिया यानि आपको अपनी आजादी अजीज नहीं है क्योंकि अगर होती तो आप बिना पूछे मान लेते मैं अगर बिना पूछे मान लेता तो आप जम्ला कस देती निशकष नी पूछेंगा अरे वाह आप तो बतूल बीबी की कहराईयों तक पहुंचने लगे यानि घाग हो गया आप भी दुश्मन चलाक होना तो होश्यार होना पड़ता है जिस तरह आपने पुलीस को पैसा खिला है जूटा पड़्चा कटवाया है एक बात तो मैं जान गया हूँ अब कोई ना कोई ऐसी पेशकष लाई है जिसे पूछ कर यहां करना चाहिए तो बताये सुनिये वह औरत पागल हो चुकी है भावी अखिर इसको तकलीव क्या है ना वो इस खांदान का हिस्सा है ना गुछ और शोहर मर गया तो अपने घर दफा क्यों नहीं हो जाती वह औरत उसके पास जीने की कोई वज़ा नहीं है अकपर अली खान की नफरत में उससे जिन्दा रखा हुआ है और वो ये सारा खड़ाक सिर्फ सिंदा रहने के लिए पहला रही है ये तो कोई वजा नहीं है पागल है तो पागल खाने जाए हमारी जिंदगियों में क्यों आजाब बन कर तुली हुई है आप नहीं समझेंगे भावी मैं शायद मैं आपको समझा नहीं पाउंगे जिस दिन उसने अपने आसपास की लोगों से नफरत करना बंद कर दी इस दिन वो मर जाएगी उसे ना इबाद से कुछ लेना देना है ना ही नीलम से लेकिन कभी वो खानदान के वकार को ढाल बना कर और कभी किसी बात को जवाज बना कर हमें ऐसे ही तंग करती रहेगी सबकी बार अगर वो यहां आई तो मैं उसका मूझ को चल दूँगी नहीं भावी मुझे तो वो बैचारी काबले रहम लगी है उसे उसे खुद नहीं बता कि वो क्या कर रही है खर छोड़ो तुम मुझे यह बताओ कि तुम्हारे भाई के खिलाफ जो F.I.R. उसने कटवाई है उसके बारे में कोई बात हुई यह नहीं वो F.I.R. वापस लेगी और शदाब भाई की जमानत भी करवाईगी जमानत? वो? जिसने उन्हें जेल भशवाया है? जी यह कैसे हो सकता है सूफी? यह होगा भाई और आप देखेंगी लीजे आपकी आजादी के परवाने पर दस्तखत हो गए अब सब कुछ वैसा ही होना चाहिए जैसे मैंने कहा है और अगर ना हुआ तो आमना भाई के कतल की फाईल दुबारा खुलवा दूगी मुझे सिर्फ इतना बता दीजिए कि अबाद और नीलम के निकापर मेरी बीवी और मेरी बहन भी शामिल थे बता मुरीद ने ये निकाप अबाद के दोस्त फैसल के घर हुआ थे तुम्हारी बेगम बेहन और बेटा सुब उसमें शामिल थे और रासी थे थेल डाप गड़ चलो वेटा है इसका और से देखले से अभी नहीं लेकिन बाद में इसको इसकी गुस्ताखियों की सजा देगी जो हुकम देदी से अभी बाबा अपना राओध किसी बात अब खोर्फॉ अब खामुशे से गादी चले ये प्लीज बाबा मैं ने अपकी जबानत की बहुत कुशिश की ने अफकल जमान को बहुत कॉल्ट की मेरे, इनके घर भी गया, लेकिन उनकी मिसिस ने आप भी अपनी वारदा की तरह निकले है, आप ने भी धोका देटी है बचे बाबा आखिर बात क्या है? आप रहे के गाड़ी चलाएए और अगा इसा नहीं कर सकते तो उतर जाएए गाड़ी मैं खुद भी चला सकता है अम्मी? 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 सांड का अंटे अम्मी? तुम ठीक हो ना? खुष हो अम्मी? अर फुपो कहाँ पे? फुपो अम्मी तो कह रही थी कि आप घर पर ही नहीं है अम्मी? मेरी छोड़ो नेलम ये बताओ के तुम कैसी हो इबात तुम कैसे हो? ठीक हो अम्मी पाप चली कहाँ गई थी? मुझसे पूछो ये अबात के घर गई थी और वहाँ इसकी बतूल चच्ची ने यरगमाल बना के इसे स्टोर में बन कर दिया था मेरा पाप माजूर हो गया अंगों में जल रहा है पूरी रात भूका प्यासा रखा इसे और नीलम तुम्हारे बाबा अभी भी जेल में है हमी मैने माना कै तुम्हारे बाप ने तुम्हाँ साथ बहुंट बुरा किया बहुत ज़ाँती किया और हमेशा किया तो क्या तुम्हाँ भी वही करोगी तुम्हारे बाप की। तaty हमी फे चाड़े? यह बात को समझाओ कि वो तुम्हारे बाप के खिलाफ जो F.I.R कटवाई इसको वापस ले आँटी मैंने उनके खिलाफ कोई F.I.R नहीं कटवाई लेकिन मनने वाली तुम्हारी माँ थी तुम चाहो तुम्हारी माँ वापस ले सकती हूँ क्योंकि शादाब ने तुम्हारी माँ को नहीं मारा है आँटी प्लीज मैं चाहता हूँ कि ये फैसला पॉलीस करे अगर निलम के बाबा बेकुना है तो पॉलीस उन्हें छोड़ देगी यानि इस सिलसले में तुम हमारी कोई मदद नहीं करोगे आपके कोई मदद नहीं कर सकता हूँ कि ये क्या कह रहा है बाद यानि तुम्हारा सुहाग बनाए रखने के लिए मुझे अपना सुहाग उजारना हूं का अधिने नहीं करती हूं बादे बाद से ये नहीं करें ये करता हूं ये हुचत्व ये हुचत्व ये हुचत्व मैंने जब तुझे माना किया था कि उसको यहां से भागने निदे ना तो चली कैसे गई अब बीभी सेप अब मेरी बात तो सुने उसका भतीजा आ गया था और भदमाशों की तरह घर में दंदनाता हुआ गुसा हर कमरे की तलाशी ली तो तुने उसे रोका क्यों नहीं मैं कै क्यों कर दो गुए कि पर अब में आता रहती है कि मैंने तेरे को कहा था ना बेगम सही पागल हो गया है अब कनी गय बन गया हुए हार बक्चमाठी चलाती रहती है कसम से नफरत हो गए मुझे बीबी साहब से वास बंद का रपणी में अगर आप बीबी साहब के बार में कोई बे उड़ती सीधी बात की जाह उनकी शान में गुस्ताखी की तो मैं भी तुझे चमाटे मारूंगा और इतने चमाटे मारूंगा इतनने चमाटे मारूँगा कि मार मार कर तेरा मूँ लाल कर दूगा जलिक कल इधर से पड़ाया चमाटे मारूँगा सब्सक्राइब कौन है मैं कि बाद यहां आए वह अपनी दीवी के साथ जोटा कौन है निलो मेरे घरवाले या तुम्हारे घरवाले इभाद ही आप क्या कह रहें सही कह रहा हूँ मैं तुम्हारी अमी ने कहा था कि पतूल चची ने तुम्हारी पपो को घर में बंद करके रखा जबकर वो तो यहां पर है और फिर उने ने कहा कि तुम्हारे बाबा जेल में है इन फैक्ट वो तो बड़े मज़े से घर में घूम रहे है तुम्हारे घरवाले मेरे घरवालों पर जूट यल्समात लगा रहे है और तुम्हों के उनका साथ दे रही हूँ मैंने किसी का कोई साथ नहीं दिया अबाबाग, बलके मैं तो खुद उनकी हां में हाँ मिला रही है, उनके गम में पागल हुरी है इसे साथ देना ही कहते है निल्म लेकिन अबाब अम्ही जोट नहीं बोल रही है तो जो कुछ मैं देख रहा हूँ, वो जोट है तुम्हारा साथ दे रहा हूँ और तुम होके अपने घर वालों के सामने मुझे बेज़द करा रही हूँ क्यों कर रही हूँ तुम ऐसा निलो मेरे साथ ऐबाद मैं पिछले दस दिन सा आपके साथ ही थी और अभी भी भी आपके साथ हूँ मुझे नहीं पता है जब क्या हुआ है और क्यों हुआ है निला में काम करते हैं अगर तुम्हे अपने घरवाले इतने ही सचे लग रहे हैं और बहुत तक्लीफ है ना तुम्हे उनकी तो तुम रह जाओ उनके पास मैं भी अपने घर चला जाता हूँ और जाकर अपने घरवालों से सुला कर लेता हूँ लेकिन बहुत बाद बसमिला मुझे तुमने सही कहा था तुम्हे मुझे से बिल्कुल मुहपत नहीं आप हस क्यों रहे हैं? नहीं, मैं कहा हस रही हूँ हस रही हैं आप अरे नहीं भाई मैं हस नहीं रही मैं तो सिर्फ देख रही हूँ क्या देख रही हैं? मैं देख रही हूँ कि इबाद के घर में और इस घर में सिर्फ तुम दोनों ही हो जो एक दूसे से सची महबत करते हैं और तुम दोनों ही लड़ गए लड़े थे अब तो नहीं रॉई व्यू आप Are you sure तुम दोनों की लड़ाई खत्म हो गई है अगर लडाई खत्म हो गई है तो तुम दोनों इतना दूर-दूर क्यों बैठे हो अरे दूर-दूर कहां बैठे हैं ये तो बस मैं आपके रिस्पेक्ट में उससे इतना दूर हूँ बढ़ना तो मैं ठीक है और अगर मैं चली जाओं तो क्या करोगे तो लगाओंगा इस पागल लड़की को तिमाग खराब करके रखती है अरे मैंने क्या किया है लड़ तो आप रहे थे न मुझसे बिलावज़ मुझे इतनी सारी बाते सुना दी बिल्कुल ठीक करोगे बिल्कुल दो के जगा चार लगाना दो मेरी तरफ से फुपो क्या ठीक कह रहा था वो बिल्कुल तुम बिलावज़ा लड़ी उससे महबबत करती हो ना इससे तुम्हे तो इसके दिफार में तब भी खड़े रहना चाहिए जब ये बिल्कुल गलत हो और पूरी दुनिया इसके खिलाफ हो चाहे ये बात गलत ही क्यों न कर रहे हैं महबबत में सही गलत का फर्क नहीं होता नीलम महबबत तो बस आंख बंद करके दरिया में कूद जाने का नाम है जो कूद गया वो पाड़ लग गया और जो सोच समझ कर कूदा वो डूब जाएगा तो को एक बात तो बताए आप इसे बच्छमन से जानती हैं क्यों ये बताएं कि ये बच्छमन से ही ऐसे सुनती या अब जाकर ऐसे हुई बिल्कुल ठीक कह रहे हो इसे जब कोई डांटा है या कोई कुछ कहता है तो ये बि दिब तुम इसे डांटो और डांट के जाने लगो तो चार कदम के बाद मूड के देखना दोनों की लडाई खतम हो जाएगी I'm sorry, मैं बहुत बोलती हो ना नहीं नहीं फोफो, in fact आप से बात करके तो बहुत मज़ा आता है, बहुत कुछ सीखने को मिलका अच्छा कर ये बात है तो फिर एक और बात कहूं जाते जाते तुम दोनों अब माशाला शादी शुदा हो और मिया बीवी हो मगर मेरी एक बात मानोगे, कभी भी जिन्दगी में मिया बीवी बन के मत रहना क्योंकि मिया बीवी के दर्मियान अलग हो जाने के चांसे ज्यादा होता है तो फिर और क्या बन कर रहे हैं? आशिक और माशूग क्योंकि आशिक और माशूग के दर्मियान अलग होने के चांस तो दूर, चांस का बच्चा भी नहीं होता वो तो आप सही कह रही हैं पुपो लेकिन हमारे प्यार के खिलाफ जो इतनी सारी नफरत हैं उनका क्या करें इबाद तुम सिर्फ महबबत करो नफरतों को भूल जाओ परवा मत करो परवा करोगे तो मारे जाओगे चला मैं जा रही हूँ तुम दोना बाते करो आखों में जल रहा है बोल एंटर्टेन्मेंट के ड्रामे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें